जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Guru Ghantal में। दोस्तों, आज का जो हमारा विषय है वो है Hind Mazdoor Sabha. Hind Mazdoor Sabha है क्या, इसे बनाया क्यों गया था, प्रेजेंट में इसकी स्थिति क्या है, आज हम इसके बारे में बात करेंगे। दोस्तों, Hind Mazdoor Sabha ये हमारे देश में तीसरी सबसे बड़ी third largest trade union federation है। ठीक है, सबसे बड़ी ट्रेड यूनियन फेडरेशन कौन सी है? All India trade union Congress. उसके बाद दूसरे नंबर पर जो सबसे बड़ी ट्रेड यूनियन फेडरेशन है उसका नाम है Indian national trade union Congress. और तीसरे नंबर की जो सबसे बड़ी ट्रेड यूनियन फेडरेशन है भारत में उसका नाम है Hind Mazdoor Sabha. नाम से समझ में आ रहा होगा, मजदूरों का फेडरेशन है ये। ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल किसी कंपनी के अंदर आप लोग जाते हैं तो किसी कंपनी में ट्रेड यूनियन होता है ना, अक्सर आपने देखा होगा कि वही ट्रेड यूनियन सरकार के खिलाफ या आप कह सकते हैं कि पर्टिकुलर कंपनी के खिलाफ स्ट्राइक बुलाता है। ठीक है, 74 का अगर इमरजेंसी का दौर आप लोग को याद होगा तो 74 में तब तक इमरजेंसी लगी नहीं थी, मतलब लगने वाली थी, हालात देश के बहुत खराब थे और पहली बार इंडियन रेलवे की स्ट्राइक हुई थी जिसको लीड किया था जॉर्ज फर्नांडिस ने। वो भी किसके द्वारा कराई गई थी? वो भी यूनियन के द्वारा ही कराई गई थी। वो यूनियन अलग था, मगर ये यूनियन क्या है? ये तीसरा सबसे बड़ा ट्रेड यूनियन फेडरेशन है भारत में। इसका निर्माण किया गया था कब? इसका निर्माण किया गया था 1948 में, ठीक है, सोशलिस्टों के द्वारा, ठीक है, समाजवादियों के द्वारा। लेकिन इसका सोशलिस्ट पार्टी से बहुत कम कनेक्शन देखने को मिलता है। ऐसा नहीं है कि सोशलिस्ट पार्टी के लोगों ने ही इसका निर्माण किया था। It is one of the least political and the most pragmatic trade union federation in India. याद रखिएगा, ये बहुत कम पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है, बहुत ही लीस्ट पॉलिटिकल और बहुत ही प्रैग्मेटिक, मतलब बहुत ही प्रैक्टिकल ट्रेड यूनियन फेडरेशन है भारत की। और इनका एफिलिएशन किसके साथ है? International confederation of free trade union के साथ। अब सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज आती है दोस्तों कि इसके फाउंडिंग मेंबर कौन-कौन रहे हैं। ठीक है, इसका निर्माण किया गया था हावड़ा में, मतलब वेस्ट बंगाल में, 29 दिसंबर 1948 के द्वारा, सॉरी, उन्नीस, उनतीस दिसंबर 1948 में समाजवादियों के द्वारा, सोशलिस्टों के द्वारा, जो Forward Bloc के फॉलोअर्स थे, Forward Bloc पार्टी 1939, जब सुभाष चंद्र बोस और कांग्रेस में बनना बंद हो गया, एक वक्त में लगने लगा सुभाष चंद्र बोस को कि अब कांग्रेस में रहकर वो अपनी नीति से तो भारत को आजाद नहीं करा सकते, तब सुभाष चंद्र बोस ने Forward Bloc पार्टी का निर्माण किया था। इस Forward Bloc पार्टी के फॉलोअर्स भी एचएमएस के फाउंडिंग मेंबर रह चुके हैं। ठीक है, तो socialist forward bloc followers and independent यूनियनिस्टों के द्वारा 29 दिसंबर 1948 को इसका निर्माण हुआ।
अब इनके फाउंडर्स के ऊपर सवाल पूछा जा चुका है। अक्सर ट्रेड यूनियन पार्टी इनके फाउंडर्स के ऊपर सवाल आता है। इनके फाउंडर्स में थे Basawon Singh, अशोक मेहता, आर एस रुईकर, मनीबेन कारा, इसके अलावा Shivnath Banerjee, R A Khedgikar, T S Ramanujam, V S Mathur, G G Mehta. ठीक है दोस्तों, जिसमें से जो आर एस रुईकर हैं ये इस ट्रेड यूनियन के प्रेसिडेंट थे, याद रखिएगा आर एस रुईकर। और अशोक मेहता इस ट्रेड यूनियन के जनरल सेक्रेटरी थे जब इसका निर्माण हुआ 1948 में। तो याद रखिएगा 48 में इसका निर्माण होता है, कहां पर? हावड़ा, वेस्ट बंगाल में। एंड आर एस रुईकर इसके पहले इलेक्टेड प्रेसिडेंट थे। पहले जनरल सेक्रेटरी कौन थे? Ashok Mehta. HMS absorb the Royalist Indian Federation of Labour and the Hind Mazdoor Panchayat, which was formed in 1948 by socialists leaving the increasingly communist dominated AITUC, All India Trade Union Congress. जैसा कि मैंने बताया अभी आप लोगों को कि ये सबसे बड़ी ट्रेड यूनियन ऑर्गेनाइजेशन भारत की है। ये तब भी थी जब इसका निर्माण हुआ था, ठीक है। तो हुआ क्या दोस्तों कि एचएमएस ने, Hind Mazdoor Sabha ने Royalist Indian Federation of Labour और हिंद मजदूर पंचायत को भी अपने में समा लिया, ठीक है, एमलगमेशन कर लिया, ठीक है। वाई? क्योंकि उस दौरान AITUC के काफी ज्यादा प्रभाव बढ़ने के कारण इनका निर्माण हुआ था, लेकिन बाद में इन्हें एचएमएस में इंक्लूड कर लिया गया। In March 1949, HMS claimed to have 380 affiliated union with a combined membership of 6,18,802. मार्च उन्नीस सौ उनचास तक एचएमएस में करीब करीब 380 एफिलिएटेड यूनियन थे और इनकी कंबाइंड मेंबरशिप करीब करीब 6,18,802 तक पहुंच गई थी। इसीलिए इनका बड़ा प्रभाव रहा है, ठीक है। बहुत बड़ी संस्था है, अभी भी ये काम करती है, लेकिन अक्सर इनके फॉर्मेशन के ऊपर सवाल आता है, इनके फाउंडिंग मेंबर के ऊपर सवाल आता है। तो उम्मीद है आप लोगों को ये छोटा सा टॉपिक लेकिन बड़ा ही जानकारी भरा टॉपिक एंड इंटरेस्टिंग टॉपिक पसंद आया होगा। मुलाकात होगी अगले सफर में, तब तक के लिए अलविदा, शुक्रिया, अपना ख्याल रखिएगा।